हाय फ्रेंड्स, आज एक मिसिंग नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे क्वेश्चन मार्क दिया हुआ है और यहाँ पे तीन ऑप्शंस हैं। तो चलिए सॉल्व करते हैं। जो लॉजिक यहाँ पे है वही यहाँ पे भी होना चाहिए और यहाँ पे भी होना चाहिए। तो चलिए पहले इसको सॉल्व करते हैं। फाइव फोर सिक्सटी वन दिया हुआ है। सो फाइव और फोर और सिक्सटी वन कैसे आ सकता है वो हम जल्दी से देखते हैं। तो क्या करेंगे, हम फाइव का क्यूब लिख लेते हैं। फाइव का क्यूब माइनस फोर का क्यूब क्या होता है, one twenty five minus sixty four मिला सिक्सटी वन। सो यहाँ सिक्सटी वन दिया हुआ है। सेम लॉजिक यहाँ पे भी होना चाहिए। एट का क्यूब माइनस सिक्स का क्यूब, एट का क्यूब क्या होता है five hundred and twelve, six का क्या होता है टू हंड्रेड एंड सिक्सटीन, क्या मिला two hundred and ninety six. So two hundred ninety six यहाँ है। अब यहाँ पे क्या होना चाहिए, ये सेम लॉजिक सेम तरह से हम इसको सॉल्व करेंगे। सो, यहाँ करेंगे नाइन का क्यूब माइनस फाइव का क्यूब, नाइन का क्यूब कितना होता है seven hundred and twenty nine, five का होता है one hundred and twenty five. तो दोनों को माइनस करने से क्या मिलेगा सिक्स हंड्रेड एंड फोर। तो देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन में सिक्स हंड्रेड एंड फोर दिया हुआ है, मतलब इसका आंसर हमें क्या मिला सिक्स ज़ीरो फोर। उम्मीद है आप लोगों को ये लॉजिक समझ में आया और आसान भी लगा। अगर नहीं समझ में आया होगा तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स में बताइए, और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर कीजिए, और मुझे ये भी बताइए कमेंट्स में कि कैसे कैसे वीडियोस आप देखना चाहते हैं, किस तरह के क्वेश्चंस आप चाहते हैं कि मैं सॉल्व करके बताऊं। कमेंट्स में ये ज़रूर बताइएगा और मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिएगा और ऑल नोटिफिकेशन सेलेक्ट करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। Thank you, bye bye.